Episode 5 start होता है और कायो के किडनैप होने के बाद सुटोरू दो दिन तक स्कूल नहीं जाता, पर तीसरे दिन अपनी मॉम के कहने पर वो स्कूल जाता है, जहाँ पे क्लास में उनका क्लास टीचर यहीरो सभी बच्चों को क्लास में बताता है कि कायो अपने नाना नानी के घर रहने गई है कुछ पर्सनल इश्यूज के कारण। पर सुटोरू को सच पता था कि एक्चुअल में कायो किडनैप हो चुकी थी और इसीलिए यहीरो क्लास खत्म होने के बाद में सुटोरू को बुलाकर उसे बताता है कि पेरेंट्स और स्कूल ने डिसाइड किया है कि वो कायो के किडनैपिंग की बात को सभी बच्चों से छुपा के रखेंगे, तो प्लीज़ तुम भी किसी को मत बताना। जिसके बाद पुलिस दो दिन तक कायो की मॉम की जांच पड़ताल करती है, क्योंकि उन्हें शक था कि कायो के गायब होने में कायो की मॉम का हाथ है, पर उन्हें कुछ नहीं मिलता। और कायो के गायब होने के छः दिन बाद एक और लड़की गायब हो जाती है, जिसके बाद स्कूल में यही सभी बच्चों को बोलता है कि आज से कोई भी घर के बाहर अकेला नहीं निकलेगा। और घर जाते वक्त केनिया सुटोरू को बताता है कि उसके फ्रेंड की क्लास में से एक और लड़की अचानक से अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ रहने चले गई बिना किसी को बताए। और सच कहूँ तो मुझे नहीं लगता कि ये लड़की अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ रहने जा रही है। मुझे लगता है कि शायद कोई सीरियल किडनैपर खुला घूम रहा है जो उन बच्चियों को किडनैप कर रहा है, जिस पर सुटोरू उस समय कोई जवाब नहीं देता। पर जब वो कायो के घर से बाहर निकल रहा होता है तो वो कायो की मॉम को एक अजीब सी स्माइल के साथ कूड़े की थैली फेंकते हुए देखता है। और जब वो करीब जाके उस कूड़े की थैली को देखता है तो उसमें अधूरे ग्लव्स होते हैं जो कायो ने बनाए होते हैं सुटोरू के लिए, जो देखने के बाद सुटोरू चिल्लाता हुआ भागने लगता है और भागते भागते वो वापस से 2006 में यानी कि प्रेजेंट में आ जाता है, जहाँ पे पुलिस उसे अभी भी ढूंढ रही थी उसके मॉम के खून के लिए। और कैसे ना कैसे करके वो पुलिस से बच रहा होता है, तभी उसके पास उसके रेस्टोरेंट के मैनेजर का फ़ोन आता है, जिसके बुलाने पे वो उसके घर जाता है और मैनेजर उसे खाना देकर बियर लेने के लिए बाहर जाता है। और तभी गलती से उससे टीवी ऑन हो जाता है, जिसमें न्यूज़ आ रही होती है कि मैनेजर के बाहर पुलिस खड़ी होती है उसे पकड़ने के लिए। और जब वो खिड़की से बाहर देखता है तो मैनेजर ने ही उस पुलिस को बुलाया होता है और वो पुलिस से बात भी कर रहा होता है, जो देखने के बाद सुटोरू तुरंत पीछे के दरवाजे से भागने लगता है। पर दीवार कूदते समय वो गिर जाता है, जहाँ पे उसे आईडी दिखती है जो उसे अपने घर ले जाती है पुलिस से छुपाने के लिए, क्योंकि उसने उसे और उसकी मॉम को देखा था और उसे सुटोरू पर पूरा भरोसा था कि वो अपनी मॉम का खून नहीं कर सकता। और अगले दिन आईडी मैनेजर से पूछकर बचे हुए कुछ पिज्जास अपने साथ लेके जा रही होती है और एक ब्लैक सूट में एक आदमी भी उसे पीछे से देख रहा होता है। पर उतने में ही मैनेजर उसके पास आता है और उससे पूछता है क्या उसने हाल ही में सुटोरू को देखा है, क्योंकि जिस तरह की न्यूज़ न्यूज़ वाले उसके बारे में बता रहे हैं उसे उन पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं।
उसे नहीं लगता कि सुटोरू अपनी मॉम को मार सकता है, जिस पर आईरी मना करती है कि नहीं, मैंने नहीं देखा। तो मैनेजर बोलता है चलो कोई बात नहीं, पर अगर तुम्हें वो मिले तो उसकी मदद कर देना, और वो वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद शाम को सुटोरू जब छुपके छुपके वापस से आयरी के घर जा रहा होता है तो स्टोर मैनेजर उसे देख लेता है और वो पुलिस को फ़ोन करने ही वाला होता है, पर उतने में ही पीछे से आयरी आ जाती है और वो उसका फ़ोन लेकर तोड़ देती है। जिसके बाद सुटोरू और आयरी एक ब्रिज के नीचे जाके बैठे होते हैं, क्योंकि अब आयरी का घर बिल्कुल भी सेफ नहीं था। जहाँ पे सुटोरू आयरी से पूछता है कि उसे उस पर इतना भरोसा क्यों है, वो उसे इतना जानती भी नहीं है। और आयरी बोलती है क्योंकि मैं तुम पर भरोसा करना चाहती हूँ, मैं एक बहुत ही छोटे से गांव से हूँ। जब मैं छोटी थी तो मेरे डैड मुझे एक बार शॉपिंग पे ले गए थे, जहाँ पे दुकानदार ने उन पर चोरी का इल्ज़ाम लगा दिया। मेरे डैड ने उसे मना करा और बहुत बहस हुई, पर वो दुकानदार नहीं माना और उसने पुलिस को बुला लिया। क्योंकि वो एक बहुत ही छोटा सा गांव था तो ये बात वहां तक पहुंच गई जहां मेरे डैड काम करा करते थे। जिसके बाद मेरे डैड को तीन महीनों के लिए सस्पेंड कर दिया गया। उसे पता था कि उसके डैड ने चोरी नहीं की, पर उसके अलावा किसी को भी उसके डैड पर भरोसा नहीं था, यहाँ तक कि उसकी मॉम को भी नहीं। और दोनों में डिवोर्स हो गया, जिसके बाद डैड वहाँ से चले गए। तो इसीलिए अगर जब कोई तुम पर भरोसा करता है तो तुम अकेले नहीं रहते, और तुम्हारे जगह अगर मैं भी होती तो मैं भी चाहती कि शायद कोई मेरा भरोसा करे। जो सुनने के बाद सुटोरू बोलता है कि तुम्हें मुझे छोड़कर चले जाना चाहिए और पुलिस को बोल देना कि तुम्हें मैंने फोर्स किया था। जो सुनकर आयरी नहीं मानती और उसके लिए कपड़े चेंज करने के लिए धुले हुए कपड़े लेने अपने घर जाती है, जहां पर अचानक से आग लग जाती है और एपिसोड फाइव यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और नेक्स्ट पार्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिए। मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय, सायोनारा।